एक सवाल अलमोस मुझसे हर दिन पूछा जाता है चाहे वो यूट्यूब वीडियो का कमेंट सेक्षन हो या फिर मेरी लाइब वोक्षों प्रत्यूश मैं अपनी लाइफ में अपने पर्फेक्ट लाइफ पार्टनर को कैसे अट्रेक्ट करूँ जिसकी हेल्प से आप अपने पार्टनर को अट्रेक कर पाएंगे बिना किसी मिस्टेक के तो इस वीडियो को एंड तक देखेगा तो आईए जानते हैं इन तीनों स्टेप्स के बारे में इस वाइट बोर्ड पर इन सारी स्टेप्स को अपलाई करना है पहली स्टेप है हील यानि कि अगर आप अपनी लाइफ में एक पार्टनर चाहते हैं पर्फेक्ट पार्टनर ड्रीम पार्टनर चाहते हैं तो जरूरी है कि उसके पहले आप अपनी हीलिंग करें Healing का मतलब यह है कि आपको अपने अंदर से उस negativity को बाहर निकालना पड़ेगा जो आप relationship के बारे में रखते हैं और उसके लिए मैं आपको suggest करूँगा कि आप अपने बचपन से लेके आज तक के experience को देखें relationship के साथ में इसे कौन-कौन से moments हैं जो आपको बोलते हैं कि relationship खराब है या फिर आप एक perfect partner deserve नहीं करते हैं आप उन सारी memories को याद करिए सोचिए जब आप इस दुनिया में आये थे तो आपने relationship को देखा आप पहले आपने अपने पापा मुमी को देखा होगा क्या देखा उनके relationship में आपने अपने अपने दोस्तों को देखा होगा आपने कोई movie देखी होगी और आपने क्या विचार मनाना start कर दी है relationship के बारे में क्या आप सोचते हैं relationship एक burden है क्या आप सोचते हैं कि relationship आने से आपकी freedom छीन ली जाएगी तो पूछे अपने आपसे इसी कौन सी यादें हैं जहां से आपने एक खयाल अपने अंदर डाल लिए और उन यादों को ज़रूर ये कि आप डिलीट करें उन पर से नेगेटिव चार्जस को हटाना स्टार्ट करें और दूसरी चीज ये है कि अगर आप एक ऐसे पास्ट रिलेशनशिप में रहें जहां पर आपका पार्टनर टॉक्सिक था उसने आपको अच्छे से ट्रीट नहीं किया या फिर आपको धोका दिया तो क्या वहां से कोई बिलीफ आपने अपने मने बना लिये और प्युक्तिक थाब लेशनशिप जो है वहमें शाद दर्द देती है या सच्चा पार्टनर सबको नहीं मिलता अइडिन्टिफाई करिये कि आप रिलेशनशिप के बारे में सोचते क्या है जब आप किसी कपल को देखते हैं क्या आपको jealousy महसूस होती है, क्या आपको लगता है कि आप enough नहीं है, आप ugly है, या फिर आपकी life में वो partner आई नहीं सकते हैं, दुनिया में partners खतम हो गए हैं, और आप बस अकेले ही रह जाने वाले हो, अगर आपके मन में यह सारे खयाल आते हैं, तो ज़रूरी यह है कि आप अपनी healing करें पहले, healing करने के लिए simple चीज में आपको बताना चाहता हूँ पहले, सबसे पहले उस thought को identify करिये जो negative है, relationship के बारे में, और पूछिए अपने आपसे इस thought से related memory कौन सी है, जहां से यह thought मेरे मन में आया, और फिर आखें बंद करिये, आखें बंद करके बैट जाएए, और वो जो भी event हुआ था आपके life में, जहां से यह thought आपने पकड़ा, उस event को forgive करिये, उस event में जितने भी लोग थे, शायद वो आपके parents हो सकते हैं, शायद वो कोई relative हो, शायद आपका ex partner हो, आपके लिए ज़रूरी है कि आप उन्हें माफ करना स्टार्ट करें, याद रखिए आप उन्हें माफ इसलिए नहीं कर रहे हैं, कि आप उनकी बात को approve कर रहे हैं, आप उन्हें माफ कर रहे हैं, क्या आप इस negative energy को release करना चाहते हैं, तो पूछिए अपने आपसे से कौन सी negative beliefs आप रखते हैं, और उन negative beliefs delete करिए with the help of forgiveness, उन events को, उन सारे लोगों को forgive करना स्टार्ट करिए, और पूछिए अपने आपसे, क्या अपने बारे में आप कुछ negative beliefs सकते हैं, क्या आपको लगता है कि आप enough नहीं हैं, beautiful relationship आपके life में आए, उसके पहले आपके लिए ज़रूरी है कि आप healing करें, अगर healing नहीं हुई, तो आपका जो partner आएगा वो भी अधुरा आएगा, और आपके शायद उसके साथ experience उतने अच्छे ना रहे हैं, तो ज़रूरी है, पहले आप heal करें अपने आपको और आगे बढ़ें, now step number two, step number two में आपको क्या करना है, आपको identify करना है, आपको identify करना है कि आप कैसा partner चाहते हैं life में, तो बैठिए paper और pen लेकर और पूछिए आपका partner कैसा होगा, उसमें क्या qualities होगी, तो definitely आप लिख सकते हैं कि आपका partner healthy होगा, आपका partner healthy होगा, कौन चाहता है कि हमारा partner जो हमेशा भी मार रहे है, आपका partner जो है वो attractive होगा, राइट, वो बहुत ही सुन्दर होगा, बहुत ही good looking होगा, आपका partner जो है उसमें sense of humor रहे, healthy, attractive, growth mindset से आए, जहाँ पर वो भी growth में believe करता हो, अगर आप growth में believe करते हैं, सीखने में believe करते हैं, तो वो भी करे, आप चाहेंगे वो financially stable हो, financially वो stable रहे, ऐसी कहीं सारी qualities आप list down कर सकते हैं, किसे kindness, supportive, आपके लिए ज़रूरी है कि आप सारी qualities जो भी आप चाहते हैं, अपने partner के अंदर होने list down कर लें, and then step number two, जब यह identify कर लें, आपके आपका partner जो है, वो कैसा दीखेगा, उसमें क्या qualities होगी, आप अपने आप से पूछें, कि आपके अंदर क्या ये qualities हैं, क्या आप already healthy हैं, क्या आप अच्छे shape में हैं, क्या आप attractive दीखते रहे हैं, क्या आप अपने आपको अच्छे से carry कर रहे हैं, क्या आप growth mindset रखते हैं, क्या आप financially अच्छे हैं, क्या आप kind हैं, क्या आप supportive हैं, अगर आपको लगता है कि इन में से कोई सी भी quality आपके अंदर missing है तो इन qualities को अपने अंदर develop करना start करिए योकि जब आप इन qualities को अपने अंदर develop करोगे आपकी frequency उस frequency पे आने लगेगी जहाँ पर perfect partner आपसे match करे मान लीजिए आपके अंदर ये qualities नहीं है partner जो चाहते है वो ये qualities रखने वाला हो तो आपकी तरफ attract की होगा so ज़रूरी है कि हम इन qualities को develop करें जो भी हमारे अंदर missing है और हमारी vibration higher level पे आने लग जाएगी ये हुआ identify now इसके बाद आता है prepare आपने identify कर लिया कि मुझे कैसा partner चाहिए आपने अपने अंदर भी वो qualities develop करना start कर दी इसके बाद आती है step number 3 और वो है prepare करना so law of attraction कहता है कि आप जो हो आपको वही मिलता है आप जो चाहते हो आपको वही मिलता है so imagine करिए कि आपका partner अगले 2-3 महीने के अंदर आपकी life में आने वाला आपका perfect partner आपकी life में already आने वाला है उस तरीके से कपड़े पहनना है बाते करना है उस तरीके से रहना start कर दीजिए जब आप उस तरीके से रहना start कर देंगे आप universe को बहुत ही clear signal देंगे कि आप prepare है अपने partner के लिए आपको अपने आपसे पूछना है कि आपका partner दिखा कैसा और second step में आपने already पूछ लिया कि आपका partner जो है उसमें क्या qualities होगी इस जो भी qualities हैं इस तरह का एक partner अपने imagination में create कर लीजिए और हर दिन अपने imagination में उस partner के साथ में जाइए shopping करना है जाई ये dinner पे जाई ये कुछ भी करिए imagination के अंदर उस partner के साथ रहना start कर दीजिए जब आप imagination में उस partner के साथ रहना start करेंगे आपके mind के अंदर connection और strong होने लग जाएंगे जहां पर आपके लिए उस partner को feel करना कि वो बस आही रहा है और strong हो जाएगा जब आपके thoughts आपके emotion आपके action एक ही direction में partner को attract करेंगे आपका partner जल्दी ही आपके life में show करेगा यहाँ पर आपको इन तीनो steps को apply करना है one by one पहले आप heal करेंगे अपने आपको याद रखेगा आपके लिए healing बहुत ज़रूरी है दूसरे process में आपको identify करना है वो partner जो है वो start कर दीजिए उस partner के साथ imagination में रहना start कर दीजिए तो यह तीनी steps से जिने आपको one by one apply करना है अब कुछ tips जो मैंने कहा मैं आपके साथ share करने वाला था जरूरी है कि आप इन tips को भी apply करें देखिए यहाँ पर जब आप एक partner को attract कर रहे हैं यह ज़रूरी है कि आप किसी particular person को अपने mind में ना रखें या फिर अपने ex को mind में ना रखें कि यह nature के loss के खिलाफ हो जाता है आप किसी और की thought process पे control नहीं कर सकते तो यह ज़रूरी है कि जब भी आप अपने partner को attract कर रहे हैं आप उसे my man या फिर my woman करके ही बुलाएं कोई नाम ना दे my man या फिर my woman करके ही अ identify करें और उन्हें कोई face ना दे imagination में जो भी partner आप imagine कर रहे हो उसके उपर कोई particular person का face ना लगा है आप ऐसे ही abstract सा कोई face लगा सकते हैं बट किसी particular person का face ना लगा है यह बहुत जरूरी है क्योंकि अगर आपने person को कोई नाम दिया आपके लिए बहुत ज़ार desperation create हो जाएगा औ desperation उस person को दूर करेगा आपसे अगर आप face लगाते हैं तो भी desperation create होगा आपकी तरफ से neediness के energy उन्हें मिलेगी जिससे वो आपसे दूर होने लग जाएगे and I'm sure कि आप नहीं चाहते हैं कि आपका partner आपसे दूर हो तो आपके लिए ज़रूर यह आप my man my woman लगाए और किसी भी particular face को ना दीख जो आपके मन में चल रहा हो तो यह कुछ चीज़े हैं जिनकी help से आप अपने partner को attract कर सकते हैं कुछ चीज़े और मैं बूलना चाहता हूँ end करने से पहले देखिए एक बहुत ही गलत belief चलती है हम सब के मन में और वो यह है कि हमारा partner जो बहार से आएगा और ह लाइफ में partner आएगा मतलब आप अभी shine नहीं कर रहें अगर आप अभी shine नहीं कर रहें तो आपकी energy attractive नहीं है वो partner attract नहीं होगा तो यह ज़रूरी है कि आप अपने ऊपर भी काम करें self love पे काम करें अपने अंदर खुद के साथ perfect महसूस करें because you are already perfect राइट बहार से आने व की so that's all for this video अगर आपको इस वीडियो में दी गए information अच्छी लगी तो like comment और share करना मद भूलिएगा और अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया है तो hit that subscribe button I am Pratyush and I will see you in the next video